Hello everyone, good morning. स्वागत है आप सभी का Online Study Zone में। आज की इस video में हम कवर करेंगे साइंस के क्वेश्चंस को और जिसमें देखेंगे टोटल 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो कि फ्रेंड्स आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। निम्नलिखित में से किसकी तरंगदैर्ध्य दीर्घतम है? तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अवरक्त विकिरण। ठीक है, अवरक्त विकिरण यानी कि इंफ्रारेड रेडिएशन की बात करें तो इसकी जो तरंगदैर्ध्य होती है अकॉर्डिंग टू ऑप्शंस सबसे ज़्यादा होती है। अगर हम सबसे ज़्यादा बात करें तो वहाँ पे रेडियो तरंग सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, टोटल आपके पास सात जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होते हैं और उनमें सबसे ज़्यादा जो होता है फ्रेंड्स रेडियो जो कि तरंग का कह सकते हैं। ठीक है, सबसे कम होता है गा, गामा किरण की, तो ये आप याद रखेंगे। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का right answer option D correct होता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए क्या कह रहा है कि हाइड्रोजन के रेडियो सक्रिय समस्थानिक को क्या कहते हैं? जो हाइड्रोजन के रेडियो एक्टिविटी आइसोटॉप्स है उसको किस नाम से जानते हैं? तो जनरली हम सभी जानते हैं कि हाइड्रोजन के तीन आइसोटॉप्स होते हैं। पहला तो होता है प्रोटियम, दूसरा ड्यूटेरियम और तीसरा होता है ट्राइटियम। और इनमें जो रेडियो सक्रिय प्रदर्शित करता है वो होता है ट्राइटियम, इसलिए ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए क्या, जब तक बाह्य बल ना लगाया जाए ऐसा कौन सा गुण है जिसके कारण किसी पिंड का वेग स्थिर रहता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का correct answer option number D, यानी फ्रेंड्स जड़त्व, जिसको इंग्लिश में इनर्शिया कहते हैं। ठीक है, ये आप कह सकते हैं कि जो गैलीलियो का नियम भी कहा जाता है या फिर इसको कह सकते हैं न्यूटन का गति का फर्स्ट लॉ जो होता है यही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, यानी फर्स्ट सेकंड थर्ड पॉइंट्स को पढ़ेंगे और उसके बाद देखेंगे कि उपरोक्त में से कौन से कथन जो है वो सही है। ठीक है, तो चलिए एक एक करके पॉइंट्स को क्लियर करते हैं। सबसे पहला पॉइंट में क्या कह रहा है कि प्रकाश तरंगे निर्वात में गतिमान हो सकती हैं। पहला पॉइंट्स बिल्कुल करेक्ट है कि प्रकाश जो तरंगे होते हैं वो निर्वात में गति करते हैं और प्रकाश का जो चाल होता है निर्वात में वैक्यूम मीडियम में कितना होता है, थ्री गुने ten to the power eight metre per second. तो पहला पॉइंट तो करेक्ट हो जाता है। सेकंड बात करें तो प्रकाश तरंगे जो होती है फ्रेंड्स वो अपवर्तन हो सकती हैं, ये बिल्कुल करेक्ट है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं। अगर हम यहाँ पे बात करें ऑप्शन जो कि थर्ड के बारे में, तो देखिए थर्ड हमारा क्या कह रहा है। थर्ड कह रहा है फ्रेंड्स प्रकाश तरंगे विद्युत चुंबकीय होती हैं, तो ये बिल्कुल करेक्ट है कि जो प्रकाश तरंगे होती है वो विद्युत चुंबकीय होती हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि तीनों के तीनों पॉइंट्स बिल्कुल करेक्ट है, इसलिए option number A right answer होता है। ठीक है, option A will be correct answer. Question number five में क्या कह रहा है, खतरा संकेतों के लिए लाल रंग का प्रकाश क्यों प्रयोग में लाया जाता है? जनरली हम जानते हैं कि फ्रेंड्स जो रेड सिग्नल में रेड कलर का ही कलर के यूज़ किया जाता है, तो क्यों होता है? डेंजर कलर में रेड कलर का प्रयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि लाल रंग का जो प्रकाश होता है इसकी स्कैटरिंग जो होती है वो बहुत कम होती है। इसका प्रकीर्णन, हिंदी में प्रकीर्णन, इंग्लिश में स्कैटरिंग कहते हैं, जो कि बहुत कम होता है और इसका वेवलेंथ होता है जो काफ़ी अधिक होता है बाकी रंगों की तुलना में, इस वजह से इसका प्रयोग किया जाता है, इसलिए ऑप्शन सी करेक्ट होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स में कह रहा है देखिए, बढ़ते हुए पौधों को निम्नलिखित में से किस तत्व की सबसे अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी यानी कि नाइट्रोजन। ठीक है फ्रेंड्स, नाइट्रोजन सबसे अधिक मात्रा में आवश्यकता पड़ती है। सेवन क्या कह रहा है कि जब किसी धातु का पृष्ठ किरणित किया जाता है तब इलेक्ट्रॉनों का निष्कासन क्या कहलाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी कि प्रकाश विद्युत प्रभाव, लाइट इलेक्ट्रिकल इफेक्ट कहते हैं। ठीक है, option A will be correct answer. और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, इससे जुड़ी एक क्वेश्चन जो कि बहुत ही ज़्यादा फेमस है और इसे हमेशा पेपर में पूछा जाता है, जैसे कि इसकी खोज किसने की थी, तो 1905 ईस्वी में अल्बर्ट आइंस्टीन ने इसकी खोज की थी और 1921 ईस्वी में इसी कार्य के लिए इनको भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल प्राइज़ भी दिया गया था 1921 में। ये पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा, याद रखेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर एट देखिए क्या है, एस्बेस्टस द्वारा फैला रोग जो होता है वो कौन सा होता है? एस्बेस्टस के द्वारा फैलने वाला जो रोग होता है वो कौन सा रोग होता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी फ्रेंड्स वातस्फीति। Option B will be correct answer. मैं आपको बता दूं कि फ्रेंड्स एस्बेस्टस को एक और नाम से जानते हैं जिसको हिंदी में कहते हैं अदह। ठीक है, अदह कहते हैं, मैं इसको लिख देता हूँ अदह। हो सकता है कि एस्बेस्टस ना लिख सके, कभी कभी अदह लिख दे, तो ये आप याद रखेंगे। ठीक है, अब मैं आपको बता दूं एस्बेस्टस जो ये वातस्फीति जो रोग होता है वो फ्रेंड्स होता क्या है, यह फेफड़े के कैंसर का कारण बनता है। ठीक है, और इस टाइप का जो फेफड़े का कैंसर होता है इसे ठीक नहीं किया जा सकता है। तो राइट आंसर यहाँ पे बी को आप याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन, भार के अनुपात में जल में हाइड्रोजन व ऑक्सीजन का अनुपात क्या है? बहुत अच्छा प्रश्न है, इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ करके बताइएगा क्या होगा राइट आंसर। भार के अनुपात में आपको बताना है। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि जल में बात कर रहा है, ठीक है, H two O. H two O को हम क्या देखते हैं, यहाँ पे हाइड्रोजन दो है और ऑक्सीजन एक, यानी कह सकते हैं कि हाइड्रोजन का जो फ्रेंड्स मास होता है वो वन होता है और यहाँ पे दो से मैं मल्टीप्लाई करूँगा और रेशियो में निकालना है तो ऑक्सीजन की जो एटॉमिक नंबर होता है आठ होता है, तो इसका जो लगभग में अप्रॉक्स होता है इसका मास वो होता है सिक्सटीन। ठीक है, यानी कि दो रेशियो सिक्सटीन करेंगे तो क्या होगा, वन रेशियो एट। तो राइट आंसर क्या पे होगा, option number A correct answer हो जाता है। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन पूछा था इसलिए आप वन रेशियो एट को टिक करेंगे। Option A will be correct answer. Question number ten में देखिए क्या कह रहा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फर्स्ट सेकंड पॉइंट्स को पढ़िए और उसके बाद बताइए कि करेक्ट आंसर क्या है, इनमें से कौन सा कथन सही होगा। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। पहला पॉइंट्स कह रहा है कि सूर्य द्वारा चांद पर लगने वाला गुरुत्व बल पृथ्वी द्वारा चांद पर लगने वाले गुरुत्व बल की तुलना में अधिक होता है। पॉइंट बिल्कुल करेक्ट है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, पहला पॉइंट सही है। सेकंड पॉइंट कह रहा है कि निर्वात में एक भारी पिंड हल्के पिंड की तुलना में द्रुत गति से गिरती है। द्रुत गति यानी फ्रेंड्स जो कि काफ़ी तेज़ी से गिरती है, फास्टर। ठीक है, ये पॉइंट गलत है क्योंकि आपको पता है कि वैक्यूम मीडिया में चाहे आप कुछ भी गिराओ दोनों सेम गिरता है, क्योंकि वो वहाँ पे मास पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता। ठीक है, निर्वात में क्या होता है कि चाहे आप कागज़ का टुकड़ा गिराओ या फिर एक जो कि लोहे का टुकड़ा, वो दोनों साथ में ही गिरते हैं। इस वजह से कह सकते हैं कि सेकंड पॉइंट हमारा गलत है। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा, केवल और केवल one, option A will be correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि श्वास संबंधी समस्या के निदान के लिए रोगियों को ऑक्सीजन के साथ दी जाने वाली गैस कौन सी है। श्वास संबंधी जो समस्या होती है उसको दूर करने के लिए रोगियों को ऑक्सीजन के साथ कौन सी गैस का मिलान करके दी जाती है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए होगा राइट आंसर हीलियम। ठीक है friends, option A will be correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया कि कौन सा सुमेलित नहीं है, यानी कि यहाँ पे कौन सा सही तरीके से मैच नहीं किया गया। तो एक एक करके देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे अगर करेक्ट आंसर राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि रिएक्टर जो स्केल होता है, रिएक्टर स्केल का प्रयोग फ्रेंड्स आर्द्रता के लिए नहीं, भूकंप की तीव्रता को मापने के लिए आता है। और आर्द्रता के मापने के लिए क्या करते हैं हम लोग, हाइग्रोमीटर का प्रयोग करते हैं। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए बाकी बिल्कुल करेक्ट, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे सोच रहे फ्रेंड्स किलोवाट घंटा जो दिया गया किलोवाट आवर विद्युत के साथ, तो देखिए आपको पता होगा कि ये ऊर्जा का मात्रक है। ऊर्जा का मात्रक कब होता है, जो हमारे घर में विद्युत का हम लोग यूज़ करते हैं, जो जो यूनिट आता है वो क्या होता है, एक प्रकार का ऊर्जा का ही फॉर्म होता है। ठीक है, यहाँ पे इसलिए विद्युत का मतलब यहाँ पे ये किया गया इलेक्ट्रिसिटी। ठीक है, ये चीज़ आप समझ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट देखिए क्या है, एक्स किरणों में समाविष्ट है। एक्स किरणों में क्या है, एक प्रकार का अगर देखें तो एक्स किरणों में क्या है, तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा एक्स किरण एक प्रकार का फ्रेंड्स विद्युत चुंबकीय विकिरण होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, इसलिए ऑप्शन डी को आप टिक करके आगे बढ़ सकते हैं। क्लियर। अगला पॉइंट देखिए क्या है, निम्नलिखित में से किसे तरंगे एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाती हैं। जो तरंगे होती हैं, जो वेव्स होती हैं, वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक किसे ले जाती हैं, ऊर्जा को ले जाती हैं, यानी कि एनर्जी को ले जाती हैं, इसलिए ऑप्शन सी राइट आंसर है। 15 में क्या करें कि निम्नलिखित में से कौन सी एक्स किरण की एक लाक्षणिक विशेषता नहीं है। तो यहाँ पे हमें बात करना है कि एक्स किरण की इनमें से कौन सी एक लाक्षणिक विशेषता नहीं है। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। देखिए कह रहा है फ्रेंड्स एक्स किरण के बारे में बात करना है। हम अब ऊपर में देखे थे एक्स किरण क्या होता है। एक्स किरण एक प्रकार का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो कि रेडिएशन होता है। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं उनके प्रसार के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि जो विद्युत चुंबकीय तरंग होती है उनको संचरण करने के लिए एक माध्यम से दूसरे माध्यम जाने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। तो पहला पॉइंट तो करेक्ट है। और सेकंड पॉइंट कह रहा है कि ये परावर्तन के नियम का पालन करती है, ये बिल्कुल करेक्ट है। थर्ड पॉइंट में कह रहा है कि ये प्रकाश तरंगों की गति से चलती है, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स पॉइंट फोर गलत है। जब ये प्रकाश की गति से चलती है और ये प्रकाश की जब गति को फॉलो कर रही है तो यहाँ पे अनुदैर्ध्य नहीं अनुप्रस्थ होना चाहिए था। ठीक है, यहाँ पे करेक्ट आंसर जो कि ऑप्शन डी को हम टिक करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आई होप कि यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगला पॉइंट देखिए क्या है, सूची वन को सूची दो के साथ मैच करना। यहाँ पे खोज या फिर आविष्कारक और उनके वैज्ञानिक किनके साथ में उन्होंने क्या खोज किया था ये आपको मैच करना है। तो चलिए एक एक करके देखते हैं।
अगर हम यहाँ पे देखें रक्त के परिसंचरण, ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि blood circulation in the body की अगर हम बात करें तो इसकी खोज जो कि विलियम हार्वे ने की थी, यानी ए का ए के साथ ही होना चाहिए, तो या तो ऑप्शन ए हो सकता है या फिर ऑप्शन सी हो सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक्स किरण कई बार आपने पेपर में देखा ही होगा, आपको याद भी होगा, एक्स किरण रॉन्स्टन ने की थी, तो यानी कि सी का दो के साथ होना चाहिए। तो देखिए सी का दो के साथ यहाँ पर भी यहाँ पर भी मैच कर रहा है, क्लियर, यानी ये तो कंफर्म हो गया कि फर्स्ट या फिर सी जो कि राइट आंसर होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट की। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अगर हम बात करें तो देखिए स्टेथोस्कोप की खोज किसने की थी, तो लैनिक ने की थी, यानी कि कह सकते हैं कि बी का फोर्थ होगा। तो बी का फोर्थ कहाँ पे दिख रहा है आपको, ऑप्शन ए में दिख रहा है, इसलिए ऑप्शन ए को हम टिक करके आगे बढ़ सकते हैं। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन जो कि सत्य है, यानी फ्रेंड्स कौन सा ट्रू है ये हमें बताना है। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। पहला पॉइंट्स में क्या कह रहा है, फर्स्ट पॉइंट में ये दिया गया कि डीडीटी एक रोगाणुनाशक है। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि डीडीटी यहाँ पे पॉइंट गलत कह रहा है, क्योंकि डीडीटी जो होता है एक प्रकार का कीटनाशक होता है। ठीक है, अब सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं डीडीटी का फुल फॉर्म क्या होता है, क्योंकि पेपर में अक्सर ये भी पूछा जाता है। तो ड्राई क्लोरो डाईफिनाइल ट्राइक्लोरो इथेन ये आपको याद रखना है। ठीक है, एक प्रकार का ये कीटाणुनाशक है, ना कि रोगाणुनाशक। तो पहला पॉइंट तो गलत है। सेकेंड बात करें टीएनटी, तो टीएनटी का फुल फॉर्म क्या होता है आप इसको याद रखेंगे, ट्राईनाइट्रोटॉल्विन, जिसको फ्रेंड्स एक प्रकार का विस्फोटक होता है, सैन्य विस्फोटक। ठीक है, तो यहाँ पे ये पॉइंट भी गलत हो जाता है। ठीक है, कीटनाशक ये नहीं है। थर्ड पॉइंट के बारे में बात करें तो आरडीएक्स आपको पता होगा, सभी लोग को पता होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आरडीएक्स का फुल फॉर्म फ्रेंड्स क्या होता है, रिसर्च डेवलप डेवलप एक्सप्लोसिव। ठीक है, ये आप याद रखेंगे। और इसको एक और नाम से जानते हैं साइक्लोनाइट, जो कि एक प्रकार का विस्फोटक होता है, आपको पता होगा। तो कह सकते हैं कि थर्ड पॉइंट हमारा करेक्ट है, इसलिए ऑप्शन सी को टिक करके आगे बढ़ सकते हैं। क्लियर। क्वेश्चन नंबर एटीन देखिए क्या है, एलपीजी सिलेंडर में दाब के अंतर्गत द्रव रूप में मुख्यतः गैसों के किस मिश्रण को भरा जाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा प्रोपेन और ब्यूटेन। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। कभी कभी ये पूछता है कि एलपीजी में मुख्यतः कौन सी गैस होती है, तो वहां पे आपको ब्यूटेन टिक करना होगा, सबसे अधिक मात्रा में ब्यूटेन होता है। ठीक है, चलिए अगला पॉइंट देखिए क्या, भारी जल का क्वथनांक कितना होता है। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि बॉइलिंग जो पॉइंट होता है वो भारी जल का कितना होता है। जनरली जो जल होता है, वाटर होता है, उसका बॉइलिंग पॉइंट तो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होता है, लेकिन फ्रेंड्स जो भारी जल होता है, जिसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, ड्यूटेरियम ऑक्साइड, इसकी जो बॉइलिंग पॉइंट होती है वो जो कि नॉर्मल जल से थोड़ा सा ज़्यादा होता है, एक सौ एक पॉइंट चार degree Celsius. Option C will be correct answer. ठीक है, याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, दूध का अपेक्षित घनत्व ज्ञात किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि रिलेटिव डेंसिटी जो होता है मिल्क का वो किससे ज्ञात करते हैं, तो ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, lactometer. Option C will be correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया, निम्न तत्वों पर विचार कीजिए, यानी कोबाल्ट, सोना, निकेल और चांदी यहाँ पे दिया गया और आपसे ये पूछ रहा है कि इनमें से कौन से तत्व जो कि चुंबकीय है, मैग्नेटिव है।
तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा option friends B correct answer होगा। कोबाल्ट और निकल जो होते हैं एक प्रकार के मैग्नेटाइज मैग्नेटिज होते हैं, ठीक है, मैग्नेटाइज्ड कह सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 22, जो तत्व ऑक्सीजन पर प्रतिक्रिया नहीं करता वो क्या है? ऑक्सीजन के साथ जो प्रतिक्रिया नहीं करता वो होता है helium. Option D will be correct answer. Helium जो होता है वो ऑक्सीजन के साथ प्रतिक्रिया नहीं करता, इसलिए ऑप्शन डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि जो नाइट्रोजन होता है एक प्रकार का ग्रीन हाउस गैस के अंतर्गत नहीं आता है, ठीक है। थोरियम और यूरेनियम 233 ईंधन चक्र का उपयोग करने वाला विश्व का प्रथम रिएक्टर कौन सा है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी फ्रेंड्स कामिनी, ठीक है। अब ये कामिनी क्या है मैं आपको ये बता दूं, कामिनी जो होता है फिर शॉर्ट फॉर्म होता है कल्पक्कम मिनी रिएक्टर का, ठीक है, जो कि तमिलनाडु में स्थित है। Option D will be correct answer. Question number 25, भारतीय परमाणु निगम लिमिटेड, ठीक है, भारतीय परमाणु विद्युत निगम लिमिटेड की स्थापना कब की गई थी? ये काफ़ी अच्छा प्रश्न बन जाता है। इसका राइट आंसर है option number A 1987। Option A will be correct answer. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय यूरेनियम निगम लिमिटेड कहाँ पर स्थित है? भारतीय यूरेनियम निगम लिमिटेड कहाँ पर स्थित है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जादूगोड़ा, ठीक है फ्रेंड्स। अब ये जादूगोड़ा कहाँ पे पड़ता है? यहाँ पे फ्रेंड्स ये पॉइंट गलत लिखा गया, विचक्राफ्ट नहीं जादूगोड़ा, ठीक है, इसका नाम जादूगोड़ा ही होना चाहिए था। तो जादूगोड़ा पड़ता है झारखंड में, ये आप याद रखेंगे। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 27, निम्नलिखित में से कौन सी गैस फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में जो कि प्रयोग में की जाती है? कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है कृत्रिम रूप से? इसका राइट आंसर होगा ethylene. Option A will be correct answer, ठीक है, इथिलीन। इथिलीन का फॉर्मूला क्या होता है? सी टू एच फोर, ठीक है, सी टू एच फोर, ये आप याद रखेंगे। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 28, परमाणु ऊर्जा विभाग की स्थापना कब की गई थी? परमाणु ऊर्जा विभाग की स्थापना कब की गई थी? देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे दो पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, एक तो विभाग होता है और एक ऊर्जा जो कि आयोग होता है, ठीक है, ये दोनों में आप कंफ्यूज नहीं करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो विभाग होता है यानी कि देखिए इसको आप क्लियरली याद रख सकते हो, जो विभाग होता है इसकी स्थापना फ्रेंड्स चौवन में की गई थी, जो आयोग होता है इसकी स्थापना 48 में की गई थी। अ से आयोग, अ से 48, ठीक है, इस तरह से आप याद रख सकते हैं। जो परमाणु ऊर्जा विभाग थी इसकी स्थापना अगस्त उन्नीस सौ चौवन में की गई थी, यानी कि 3 अगस्त उन्नीस सौ चौवन में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में पड़ता है। अगर परमाणु ऊर्जा आयोग की बात करें तो इसकी स्थापना फ्रेंड्स की गई थी 1 मार्च 1948 को, मार्च 1948 को, ठीक है, इसकी भी जो कि हेडक्वार्टर मुंबई में ही पड़ता है। तो ये दोनों पॉइंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। आयोग बोले तो 48, विभाग बोले तो चौवन, ठीक है, याद रहेगा, क्लियर। अगला पॉइंट देखिए क्या है, राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला भारत में कहाँ पर स्थित है? राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला भारत में कहाँ स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कई बार पेपर में ये पूछा जा चुका है। Right answer will be option D Pune, ठीक है, पुणे करेक्ट आंसर है।
फलों का मीठा स्वाद किसके कारण होता है? जो फलों में मीठे स्वाद का जो कारण होता है वो किसके कारण होता है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है जो कि friends fructose, option B will be correct answer, fructose. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन यौगिक बना सकता है? यानी फ्रेंड्स जो नीचे यहाँ पे दिया गया इनमें से कौन सा एक है जो कि कंपाउंड बना सकता है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि जेनॉन। ठीक है, जेनॉन राइट आंसर हो जाता है। जेनॉन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? 57। ठीक है, और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ये गलत लिखा गया क्योंकि जेनॉन का जो राइट स्पेलिंग होता है XENON होता है। ठीक है, जिसको डिनोट करते हैं XE से, ये आप याद रखेंगे। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 32, क्षारीय मृदा धातु किस के तत्व को कहा जाता है? यानी कि आपको यहाँ पे ग्रुप दिया गया, किस ग्रुप के तत्व को क्षारीय मृदा धातु कहा जाता है, बताइए। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि ग्रुप दो के जो भी जितने भी तत्व हैं उनको फ्रेंड्स कहते हैं क्षारीय मृदा धातु। ठीक है, जिसके अंतर्गत क्या आते हैं? बेरिलियम आता है, मैग्नीशियम आता है, कैल्शियम आता है, स्ट्रॉन्शियम आता है इत्यादि, ये सभी आते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारी जल की खोज यूरे के द्वारा की गई थी, कब की गई थी? भारी जल भारी जल जो है जिसको हम लोग ड्यूटेरियम ऑक्साइड के नाम से जानते हैं, और इसकी जो खोज की थी किसने की थी, किसने तो यहाँ पे दिया गया कब की थी आपसे पूछा जा रहा है। यूरे ने की थी 1932 ईस्वी में, इसलिए क्वेश्चंस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी 1932। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ऑयल ऑफ विट्रियोल किससे कहा जाता है? बहुत ही छोटा प्रश्न है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पेपर में आपको रिपीट हुआ होगा, ये आपने देखा भी होगा। ऑयल ऑफ विट्रियोल के नाम से सल्फ्यूरिक एसिड को जानते हैं, जिसको H2SO4 भी कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कंपेंसेशन बिंदु होता है, आपको बताना क्या है। कंपेंसेशन जो बिंदु होता है ये क्या होता है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जब प्रकाश संश्लेषण की दर शोषण की दर के बराबर होती है उसी को कहते हैं कंपेंसेशन बिंदु। ठीक है, option number B right answer है। अगला पॉइंट देखिए क्या है कि पक्षियों और सरी सरीसृपों में उत्सर्जी पदार्थ कौन सा होता है? पक्षियों और फ्रेंड्स जो यहाँ पे बर्ड्स और रेप्टाइल्स देख रहे हैं, इसमें जो पूछा जा रहा है कि उत्सर्जी पदार्थ जो होता है वो कौन सा होता है, तो राइट आंसर होगा urea. Option A will be correct answer. बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखें। क्वेश्चन नंबर 37 कह रहा है कि निम्न में से कौन सा हार्मोन मानव शरीर में रक्त कैल्शियम के स्तर को बढ़ाता है? कौन सा जो हार्मोन है वो मानव शरीर में रक्त कैल्शियम के स्तर को बढ़ाता है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि पैराथार्मोन। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए मैं आपको बता दूं कि जो पैराथार्मोन होता है ये कहाँ पे होता है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि पैराथार्मोन जो रिलीज होता है वो कहाँ से होता है। ये पैराथायराइड ग्रंथि से रिलीज होता है और ये जो ग्रंथि होती है कहाँ पे होती है, तो थायराइड ग्रंथि के पास उसी से सटी हुई रहती है, उसी के साथ लगी हुई होती है। ठीक है, ये क्या करता है कि शरीर में फ्रेंड्स कैल्शियम और फास्फोरस के जो भी वितरण होता है उसके नियमन यानी कि उसके कंट्रोल करता है। और इसकी कमी से क्या होता है कि कैल्शियम की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से फ्रेंड्स टिटैनी रोग हो जाता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, आप इस चीज़ को याद रख सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि इंसुलिन का उत्पादन किया जाता है। जो इंसुलिन होता है इसका उत्पादन कहाँ पे होता है?
तो इसका उत्पादन होता है फ्रेंड्स अग्नाशय की आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस द्वारा। Option number A correct answer हो जाता है। ठीक है, आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस द्वारा। आपको पता होगा हिंदी में इसको कहते हैं लैंगरहैंस की दीपिका के द्वारा होता है, जिसमें बीटा कोशिका के द्वारा इसका जो स्रावण होता है इंसुलिन का अग्नाशय में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, question option A right answer है। जार्विक सेवन क्या है? बहुत अच्छा प्रश्न है, बताइए जार्विक सेवन क्या है? तो जार्विक सेवन एक प्रकार का फ्रेंड्स जो कि आर्टिफिशियल हार्ट है, यानी कि कृत्रिम हृदय कह सकते हैं। Option number D right answer है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि दूध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम कौन सा है? दूध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम को हम लोग रेनिन के नाम से जानते हैं। Option A will be correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 41 कह रहा है कि रोडोप्सिन, जिसे दृश्य बैंगनी भी कहा जाता है, मानव शरीर के किस भाग में होता है? तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, जो रोडोप्सिन होता है ये मानव शरीर के रेटिना में पाया जाता है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी आँख। ठीक है, याद रखेंगे। अगला पॉइंट देखिए क्या कह रहा है, बेसिलस काल्मेट ग्यूरिन वैक्सीन, जिसे बीसीजी का वैक्सीन भी कहा जाता है, निम्न में से किस रोग की रोकथाम के लिए एक टीका है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि क्षय रोग। ठीक है फ्रेंड्स, जिसको टीबी कहते हैं, ट्यूबरक्लोसिस, तो उसी की क्षय के लिए एक बीसीजी का टीका दिया जाता है, बेसिलस काल्मेट ग्यूरिन। इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मानव त्वचा, बाल और आंखों को उनका रंग देने वाला जो रंजक होता है, जिसको पिगमेंट कहते हैं, उसको हम किस नाम से जानते हैं, क्या कहा जाता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि melanin. Option B will be correct answer. ठीक है फ्रेंड्स, आगे देखिए। अगला पॉइंट क्या कह रहा है कि सोमेटोट्रोपिन खालिस्तान का दूसरा नाम है। जो सोमेटोट्रोपिन होता है ये किसका दूसरा नाम है, ये आपको बताना है। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो कि फ्रेंड्स डी, यानी कि वृद्धि हार्मोन। ठीक है, जिसको एच जी एच भी कहते हैं, ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन। ठीक है, और इसमें क्या होता है फ्रेंड्स, 191 यानी कि एक सौ इक्यानवे एमिनो एसिड होता है, और ये एक प्रकार का पेप्टाइड हार्मोन है जो कि मनुष्य के वृद्धि हार्मोन सेल्स प्रजनन और उसके उत्थान को उत्तेजित करता है। ठीक है, ये आप याद रखेंगे। कह सकते हैं कि एच जी एच यानी कि human growth hormone. Question number 45, मानव शरीर का कौन सा अंग फ्रेंड्स ऑस्टियोपोरोसिस नामक बीमारी से प्रभावित होता है? ऑस्टियोपोरोसिस नामक बीमारी से प्रभावित होने वाला मानव शरीर का जो अंग होता है वो होता है हड्डी, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 46, मैल्पीसियन जो नलिकाएं होती है, मैल्पीसियन जो नलिकाएं होती है वो फ्रेंड्स किस में पाई जाती है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, कीटों के उत्सर्जनी अंग में। Option D will be correct answer. Clear, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है कि इंसुलिन में निम्नलिखित में से कौन सी धातु उपस्थित होती है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बताइए कि इंसुलिन में जो धातु पाया जाता है वो कौन सा है? तो राइट आंसर यहाँ पर होगा जस्ता। ठीक है, जिसको जिंक कहते हैं। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। आगे बढ़ते हैं और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या, क्या कह रहा है फ्रेंड्स, श्वेत फुफ्फुस जो रोग होता है वो खाली स्थान में पाया जाता है, किसमें पाया जाता है?
इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सीमेंट उद्योग में काम करने वाले जो कर्मचारी होते हैं उनके अंदर ये पाया जाता है श्वेत फुफ्फुस रोग। ठीक है, यानी कि एक फेफड़े की एक बीमारी होती है जिसको वाइट लंग डिजीज भी कह सकते हैं। अगला पॉइंट ये दिया गया कि न्यूमोटॉक्सिक केंद्र जो होता है वो स्थित होता है। बताइए फ्रेंड्स कि न्यूमोटॉक्सिक जो सेंटर होता है वो कहाँ पे पाया जाता है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पोन्स में। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स ये पोन्स कहाँ पे होता है, तो मस्तिष्क के निचले तल पर लगभग ढाई सेंटीमीटर लंबे गोल एक प्रकार का होता है फ्रेंड्स, और यहीं पे ये पाया जाता है। और ये क्या करता है कि हमारी जो श्वास की क्रिया होती है, यानी कि जो हम लोग सांस लेते हैं उसकी जो क्रिया होती है उसको ये कंट्रोल करता है। ठीक है, पोन्स याद रखेंगे। अगला पॉइंट देखिए क्या है, यूग्लीना में आहार सामग्री के रूप में संग्रहित होता है। बताइए यूग्लीना में आहार सामग्री के रूप में जो कि संग्रहित होता है वो क्या है, तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पैरामाइलॉन कोशिकाएं। Option A will be correct answer. तो देखिए फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम लोगों ने 50 क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस किया और ये जो 50 क्वेश्चन था बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, अपने ग्रुप में, अपने फेसबुक पे जितना हो सके उतना शेयर किया कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। ठीक है, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो आपसे मिस ना हो। तो हम मिलते हैं फ्रेंड्स आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.